Dr Shradha vasisht आपका SabkiShiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं CWSN यानी कि children with special needs category के तहत कौन से बच्चे आते हैं और कितना प्रतिशत उन्हें आरक्षण मिलेगा। साथ ही मैं आपको वह भी बताऊंगी कि ऐसा कौन सा कागजात है जो children with special needs category के बच्चों को चाहिए ताकि वह सिद्ध कर पाए कि वह इस श्रेणी के तहत आते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से कहना चाहूँगी कि अभी भी आप में से बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने SabkiShiksha को सब्सक्राइब नहीं करा है। दाखिले की दृष्टि से SabkiShiksha को सब्सक्राइब करना बेहद ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं आपके बच्चे का एक बढ़िया स्कूल में दाखिला हो तो SabkiShiksha को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों सगे संबंधियों को भी कहें कि वे SabkiShiksha को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिखाई जा रही बिल्कुल मुफ्त जानकारी का लाभ वह भी उठा सके और अपने बच्चे का बढ़िया स्कूल में दाखिला करवा पाए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी CWSN क्या होता है। CWSN means children with special needs. ऐसे बच्चे जिनकी स्पेशल नीड्स है, ऐसे बच्चे जो स्पेशल बच्चे हैं, यानी कि वह बच्चे जो किसी शारीरिक या मानसिक परेशानी से ग्रसित हैं, और आप कह सकते हैं कि ऐसे बच्चे जो दिव्यांग हैं। तो ऐसे बच्चों को आरक्षण मिलता है राइट टू एजुकेशन यानी कि शिक्षा के अधिकार के तहत, ताकि children with special needs category के बच्चे आगे बढ़े, बाकी बच्चों के बराबर उन्हें पढ़ने के मौके मिले और वह भी बाकी बच्चों की तरह एक बेहतर ज़िंदगी जी पाए, वह खुद भी आगे बढ़े और देश का नाम भी आगे बढ़ा पाए। तो children with special needs category के तहत बच्चों को RTE के तहत आरक्षण मिलता है और कितना आरक्षण मिलता है वह भी मैं आपको बताती हूँ। आप सभी को पता होगा शिक्षा के अधिकार के तहत EWS category, DG category और children with special needs category को नर्सरी, केजी और पहली कक्षा में दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों में 25% सीटों पर आरक्षण मिलता है। तो इन 25% सीटों में से 3% सीटों पर children with special needs category के बच्चों को आरक्षण मिलता है। जी हाँ, 3% सीटों पर children with special needs category के बच्चों को आरक्षण मिलता है। उदाहरण के तौर पर कहना चाहूँगी, अगर एक स्कूल में 100 सीटें हैं तो 100 में से 3 सीटें तो children with special needs category के बच्चों को मिलेंगी ही। साथ ही एक बहुत ही और महत्वपूर्ण जानकारी भी देना चाहूँगी कि अब आप कैसे सिद्ध करेंगे कि आपका बच्चा children with special needs category के तहत आता है। तो इसके लिए आपको दिल्ली के अस्पताल का एक सर्टिफिकेट चाहिए होगा जो कि डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट होता है, इशू किया जाता है पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ एक्ट के तहत, और यह जो सर्टिफिकेट होगा वह सरकारी अस्पताल का होना चाहिए, दिल्ली के सरकारी अस्पताल का, दिल्ली का बना हुआ होना चाहिए। तो वह सर्टिफिकेट आपको मदद करेगा आपके बच्चे के दाखिले के लिए, क्योंकि वह सर्टिफिकेट कहीं ना कहीं इस बात का प्रमाण होगा कि आपका बच्चा स्पेशल नीड्स कैटेगरी का बच्चा है और आपके बच्चे को आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए।
तो उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे और कि children with special needs category क्या होता है, और यह हर उस माँ बाप तक वीडियो की जानकारी पहुंचाइए जिनका बच्चा दिव्यांग है, ताकि वह अपने बच्चे के दाखिले में RTE यानी कि राइट टू एजुकेशन का लाभ उठा पाए। उम्मीद करती हूँ जानकारी से आपको लाभ होगा। मुझे Dr Shradha vasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।